नमस्कार दोस्तों मैं एकता गुपता हाजिरू क्राइम तैम एराज क्राइम आपके लिए लाया है एक नाबालिक बच्ची की कहानी जो गैंग रेप के बाद अपने गैंग रेप से तो पीडित थी अब उसके उपर एक और जिम्मेदारी आ गई अपने बच्चे को अपने पिता का नाम दिलाने की आईए आपको बताते हैं विस्तार से क्या है कहानी कहानी उत्तर प्रदेश के कप्तान गंच की जहां 15 वर्षी लड़की के साथ दुशकर्म होता है दुशकर्म के बाद वह लोक लाज के चकर में अपने माबाप को नहीं बताती है लेकिन जब धीर के नीचे से जमीन खिसक जाती है और वो जाके ठाने में रिपोर्ट लिखवाते हैं और तीनों को हिरासत में डलवाते हैं जहां हिरासत में आने के बाद तीनों को कड़ी सजा भी मिलती है अब तीनों जेल में हैं लेकिन लड़की अब 6 महिने से प्रगनंट है अब इस प् कि घास काटने गई तो उस दोरानी उसके साथ दुशकर्म हुआ दुशकर्म के बाद उस रे पिड़ता ने लोक लाज की चकर में किसी को कुछ न बताया और जब वो छे महने की प्रेगनेंट होगी उसके बाद जब ये केस पुलिस के सामने आया तो बस इंतजार है कि जब ब बच्चे के पिता का नाम भीता है हुआ इनधे जह डालते हैं आपको विस्तार से बताते हैं उत्तर प्रदैस के कप्तान गंश की ये कहानी रे पिड़ता की जबानी गैंगरे पिर्डिता की कोक तै करेगी पिता का नाम 15 साल की लड़की 6 मैंने से है गर्बती आपको बता दे 15 साल की गैंगरे पिर्डिता की कोक से ही अब यह तै हो सकेगा कि दुनिया में आने वाले नौजात का पिता कौन है इसी साल 13 जून 2021 को जिले के कप्तान गंज थाना छेतर में सामने आई इस संसनी केस प्रकरण में मुकदमा दर्ज होने के समय पिड़िता करीब पाच मा की गर्बती दी किशोरी की जान खत्रे में न पड़े इस वर्जे से गर्ब पात नहीं हो सका गैंग रेप के आरोब में गाउं के तीन युवकों को जेल वेजा जा चुका है किशोरी के गर्ब में पल रहे बच्चे का पिता कौन है इसका पता डियने जाच से ही चलेगा कप्तान गैंज ताना चेतर की रहने वाली किशोरी के साथ गैंग रेप की घटना से पहले उसके अभी भावक भी अंजान थे जून 2021 के दूसरे सब्ता में दिक्कत होने पर परीजन उसे अस्पताल ले गए तो पता चला की वह गर्बती है तब ही उसने बताया कि पाच जन था उनके डर से वह चुब रही और इसकी जनकारी किसी को नहीं दी इसके बाद पिगड़िता के पिता ने पुलिस में तहरीर दी पुलिस ने गाउं के ही रहने वाले बिजेज निशाद गोरग वा प्रदीब के खिलाफ गैंग डेब धमकाने वा पॉक्स तो एक्ट के तह बाद मुगदमा दर्श किया और उपितों को गरफतार कर जेल भेज दिया गया पिगड़ितों का मैडिकल कराया गया तो उसके पेड़ में पल रहा गर्ब 20 सबता का बताया गया पुलिस के अनुसार पिगड़ित पक्ष ने गर्ब पात कराने से मना कर दिया लिहाज़ा ज